नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Parva Tyohar Totke। कई बार शत्रु बहुत परेशान करते हैं, आप इतने परेशान हो जाते हैं कि लगता है जैसे दुनिया ही छोड़ दे। अगर शत्रु ज़्यादा मुश्किल पैदा करे जीवन में, कभी-कभी तो पड़ोसी ही शत्रु होते हैं, आपके जॉब करते हैं, आपके ऑफिस में लोग शत्रुता रखते हैं आपसे, आप व्यवसायी हैं, आपके वहाँ पर लोग शत्रु हैं, यानी कि आपसे दुश्मनी रखते हैं, लेकिन आपको नाम ही पता नहीं। कई बार होता है नाम पता नहीं होता कि कौन है शत्रु, लेकिन लोग बेवजह परेशान जरूर करते हैं। कई बार आपके दरवाजे पर टोने टोटके करके चले जाते हैं, आप समझ नहीं पाते। और ये टोना टोटका करना बहुत बुरा होता है, क्योंकि धीरे-धीरे व्यक्ति को ख़त्म कर देता है। शुरुआत में पता नहीं चलता, लोग आधुनिक हो गए हैं, सोचते हैं कुछ नहीं होगा, क्या होगा, लेकिन आपको पता है ये चीज़ें लोगों को बर्बाद कर देती है। जीवन में आकस्मिक दुर्घटनाएं, परेशानियां, जीवन में सुख की कमी होना, स्वास्थ्य की समस्या, ये सभी चीज़ें दे जाती है। तो शत्रु आपको कैसे कैसे परेशान करेंगे आप समझ ही नहीं पाएंगे। तो आज हम आपको एक छोटा सा प्रयोग बताएंगे गुलाब के कांटे का। गुलाब का प्रयोग तो आपने सुना होगा कि कैसे हनुमान जी को अर्पित करें, माँ दुर्गा को अर्पित करें, माँ लक्ष्मी को अर्पित करें, धन बरसेगा। लेकिन आज जो हम आपको प्रयोग बताएंगे, गुलाब के पुष्प में जो पेड़ होता है उसमें कांटे लगे होते हैं, उस कांटे का महाप्रयोग बताएंगे। हालांकि अगर आपको गु-, गुलाब का कांटा नहीं मिलता है तो ऐसी अवस्था में आप बबूल का कांटा ले लें, बैर के पेड़ में भी कांटा होता है, बेल वृक्ष में भी कांटा होता है, कोई भी कांटा ले लें, अगर ना मिले तब ठीक है। अब ये प्रयोग करेंगे क्या? देखिए, शनिवार को नहीं करना, ये प्रयोग करना है रविवार या मंगलवार के दिन, दोनों में से कोई एक दिन चुन लें। अब इस कांटे को आप ले आइए और अपने घर में, जो आपके घर में तुलसी जी है ना, तुलसी जी के पेड़ के पास की थोड़ी सी मिट्टी ले लें, एक चुटकी ले लें। अब इसको लेकर आप अपने दाहिने हाथ में इस पत्ती को, अ, जो तुलसी जी की मिट्टी है उसको रखें और गुलाब के जो आपने कांटे रखे हैं उसको रखें, हल्का हल्का सा अंगूठे के सहारे उसको मसलें और शत्रु के बारे में सोचते रहें। बाएं हाथ की कनिष्ठा उंगली से मिट्टी को आपको हल्का हल्का सा मसलना है। याद रखिए, बाएं हाथ, दाहिने हाथ में आपको सामग्री रखना है और राइट हैंड में रखकर लेफ्ट हैंड के सबसे छोटी उंगली लिटिल फिंगर से इसको आपको मिट्टी को घुमाना है कांटे के साथ। अब ऐसा मत कीजिएगा कि कांटा ही चुभ गया, आपको नहीं चुभना है चाहिए। हल्का हल्का उसको मसलिए और शत्रु के बारे में सोचिए जो आपका बुरा चाहता है। फिर उस मिट्टी को जो कांटे के साथ आपने हाथ में मसला है उसको ज़मीन में डालें और अपने पैरों के नीचे रख के कुचलें, जोर जोर से ठोकर मारें, बिना पीछे मुड़े घर आ जाएं, शत्रु शांत हो जाएंगे। आप देखिएगा फिर दोबारा परेशान नहीं करेंगे आपको।